हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
राजस्थान सरकार के खिलाफ युवा मोर्चा का हल्ला बोल विरोध प्रदर्शन। भारतीय जनता युवा मोर्चा द्वारा आज दिनांक 28 जुलाई 2021 को प्रदेशाध्यक्ष हिमांशु शर्मा के निर्देशानुसार जिला अध्यक्ष कन्हैयालाल ओझा के नेतृत्व में महामहिम राज्यपाल महोदय के नाम अतिरिक्त जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया। कार्यक्रम संयोजक दीपक सोनी ने ज्ञापन में बताया कि हाल ही में आरपीएससी राजस्थान द्वारा जारी किए गए आरएएस 2018 भर्ती के परिणाम में जिस तरीके से शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा के परिजनों का चयन हुआ है, उनमें सभी रिश्तेदारों को साक्षात्कारों में 80% अंक दिए जाते हैं। ऐसे में प्रक्रिया पर संदेह होता है। युवा मोर्चा परिणाम एवं सफल अभ्यर्थियों पर कतई आक्षेप नहीं लग रहा है। हम सभी उन सफल अभ्यर्थियों को बधाई एवं शुभकामनाएं देते हैं जिन्होंने अपनी मेहनत एवं कठोर परिश्रम से यह सफलता हासिल की है, परंतु इन सभी के बीच राजनीतिक पद का फायदा उठाते हुए जिस तरह से एक परिवार विशेष के लोगों का चयन हुआ है, इस पर युवा मोर्चा पाली अपना विरोध दर्ज करता है। युवा मोर्चा मांग करता है महामहिम राज्यपाल महोदय से आरपीएससी द्वारा जारी आरएएस 2018 भर्ती के परिणाम में गोविंद सिंह डोटासरा शिक्षा मंत्री राजस्थान के रिश्तेदार जो उत्तीर्ण हुए हैं, उनका पुनः उच्च स्तरीय कमेटी बनाकर साक्षात्कार की वीडियोग्राफी करवाई जाए, जिससे कि पारदर्शिता बनी रहे। शिक्षा मंत्री के परिवार के सदस्यों के चयन प्रक्रिया की जांच सीबीआई द्वारा करवाई जाए एवं इसमें दोषी पाए जाने वाले समस्त अधिकारियों एवं नेताओं को कठोर से कठोर सजा दी जाए। युवा मोर्चा मांग करता है कि गोविंद सिंह डोटासरा इस्तीफा शीघ्र दे, अन्यथा उन्हें पद से बर्खास्त किया जाएगा। युवा मोर्चा के जिले भर में कार्यकर्ता बांगड़ तिराहे पर एकत्रित हुए, पैदल मार्च करते हुए जिला कलेक्टर ऑफिस पहुंचे। राजस्थान सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। सरकार तेरी तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, भ्रष्टाचारियों सावधान, जाग उठा नौजवान, आरएएस सिलेक्शन भर्ती जांच हो, जांच हो, डोटासरा इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। युवा मोर्चा ने हल्ला बोल विरोध प्रदर्शन किया। इस मौके पर भाजपा जिला अध्यक्ष मनशाराम परमार, नारायण कुमावत, सुनील चौधरी, मोहन चौधरी, गुलाब सिंह, नरपत दवे, रामकिशोर साबू, दीपक, मानवेंद्र सिंह, कार्तिक सिंह, रावलास, राकेश पवार, गौतम तनवर, सोहन मेवाड़ा, भंवरलाल सैनी, राम अवतार भाटी, सुनील टाक, धीरज नागौरा, चंदन सिंह, जय सालवानी, गोविंद मीना, दीपक सेन, हीरा सिंह, अनिल व्यास, दिलीप गहलोत, सूरज, सुनील सोलंकी, तरुण गौड़, नंद किशोर, नरेश, मान सिंह, मनीष भाटी सहित जिले भर के युवा मोर्चा के कार्यकर्ता मौजूद रहे। जागरूक टीवी के पाली से दिनेश चौहान की रिपोर्ट।